दोस्तों, हम सभी का सपना होता है कि हमारे पास एक अच्छी जॉब हो, हम अपने लाइफ में सक्सेसफुल इंसान बने, सोसाइटी में हमारी एक अलग पहचान हो, लोग हमें रिस्पेक्ट दें। तो इस ऐसे में कुछ लोगों को का यह सपना होता है कि वो इंजीनियर बनना चाहते हैं, कुछ लोग डॉक्टर बनना चाहते हैं, तो कुछ लोग Pilot बनना चाहते हैं। तो अगर आपका भी इंटरेस्ट इंटरेस्ट है कि Pilot बनना चाहते हैं अगर आप, तो आप प्लेन उड़ाना चाहते हैं आप, लेकिन आपको यह पता नहीं है कि Pilot बनते कैसे हैं और एक Pilot बनने के लिए कितनी खर्चा आता है, इसके लिए हमें कि किस तरह की पढ़ाई करनी पड़ती है। तो आज हम इस वीडियो में आपको step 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 by step बताएंगे कि कैसे आप Pilot बन सकते हैं, Pilot बनने के लिए कितना खर्चा आता है, इसके लिए कौन-कौन सी को पढ़ाई करनी पड़ती है, Pilot बनने के लिए आपके पास कौन-कौन सी योग्यता होनी चाहिए, इन सब के बारे में पूरी डिटेल्स में इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। तो दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel careerfocus 2.0 में। दोस्तों, एक बेहतर Pilot बनना इतना आसान नहीं है, इसके लिए आपको कड़ी मेहनत करनी होगी। आप Pilot भी बहुत तरह के होते हैं, एयरफोर्स Pilot होते हैं, तो कुछ कमर्शियल Pilot होते हैं जो प्लेन उड़ाते हैं एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए। इन सभी के लिए अलग-अलग प्रक्रियाएं होती हैं। तो यहाँ पर हम आपको कमर्शियल Pilot kaise bane इसकी पूरी जानकारी दे रहे हैं। तो आइए जानते हैं कि अगर आपको एक Pilot बनना है तो आपके पास क्या-क्या योग्यता होनी चाहिए। तो Pilot ke liye क्या-क्या योग्यता होनी चाहिए इसके बारे में हम बात कर लेते हैं। आप 12th पास होने चाहिए, वो भी फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ सब्जेक्ट से, यानी कि आप पीसीएम से आपका 12th पास होना चाहिए। आपका 12th में कम से कम 50% मार्क होना ज़रूरी है। यदि आपका 50% मार्क नहीं है तो आप Pilot नहीं बन सकते हैं। भारत, आप भारत के नागरिक होने चाहिए, ये अनिवार्य है। आपकी लंबाई 5 फीट होनी चाहिए, इससे आप अगर कम हैं तो आप, आ, आपको Pilot बन, आप Pilot नहीं बन सकते हैं। तो दोस्तों, आइए बात कर लेते हैं कि Pilot kaise bane. तो पहला नंबर पे हमारा आता है कि आप पहले बारहवीं पास करें, वो भी साइंस स्ट्रीम से। अगर आप बारहवीं के बाद Pilot बनना चाहते हैं तो इसके लिए सबसे पहले आप बारहवीं परीक्षा को साइंस में फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ सब्जेक्ट के साथ पास करना होगा। तो अगर आप सभी टेंथ में पढ़ाई कर रहे हैं तो आप दसवीं पास करने के बाद सीधा साइंस स्ट्रीम को चुनें, तभी आप एक Pilot बन सकते हैं। आगे जाके इसके अलावा आपको बारहवीं में कम से कम 50% मार्क होना बेहद ज़रूरी हो जाता है।
तो 12th पास करें, वो भी साइंस स्ट्रीम से। और सेकंड हमारा है कि आप 50% मार्क्स लाएं, इंग्लिश भाषा को आप सीखें और इससे बेहतर बनाएं, क्योंकि इंग्लिश इसमें बहुत ही इम्पोर्टेंट हो जाते हैं, क्योंकि इसकी सारी सिलेबस, सारी ट्रेनिंग्स इंग्लिश में ही दी जाती है, तो आपको इंग्लिश सीखना बहुत ज़रूरी हो जाता है। दूसरे नंबर पर है कि स्टूडेंट Pilot, Pilot लाइसेंस के लिए अप्लाई करे। जैसे ही आप 12th पास कर लेते हैं, इसके बाद आपको एक Pilot banne ke liye सीधा स्टूडेंट Pilot लाइसेंस के लिए अप्लाई करना होगा, जिसे हम शॉर्ट में एस पी एल भी कहते हैं। तो आ, इसके लिए आपको डी, डी जी सी यानी कि director general of civil aviation government of India के अंडर जो भी कॉलेज है उन, उनमें एडमिशन लेना होगा और एंट्रेंस एग्ज़ाम को क्लियर करना होगा। इसके लिए आपको मेडिकल टेस्ट भी देना होता है। जो स्टूडेंट Pilot लाइसेंस के लिए कुछ ज़रूरी बातें हैं जो आपको पता होनी चाहिए, जो आपको मैं बता रहा हूँ कि Pilot banne ke liye जो आपको लाइसेंस के लिए क्या-क्या ज़रूरी होनी चाहिए। आपके पास दस, 12th में साइंस के साथ मैथ होना चाहिए। आपकी उम्र कम से कम 16 साल की होनी चाहिए। डीजीटी कॉलेज में एंट्रेंस एग्ज़ाम के लिए अप्लाई करें और ट्रेनिंग को पूरा करें। आप पहले मेडिकल पास करना होगा आपको, और इसके बाद आप एक अच्छा खासा बैंक बैलेंस भी होना चाहिए, यानी कि आपके पास पैसा होना अनिवार्य है। यदि आप लोको Pilot, Pilot बनना चाहते हैं तो आपको पास पैसा होना बहुत ही ज़रूरी है। अब बात कर लेते हैं कि आप प्राइवेट Pilot लाइसेंस के लिए अप्लाई करें तीसरे नंबर पे। जैसे कि आप एस पी एल क्लियर कर लेते हैं, इसके बाद आपको प्राइवेट Pilot लाइसेंस के लिए अप्लाई करना होगा, जिसे हम पी पी एल भी कहते हैं। तो यहाँ पर क्या, यहाँ पर भी आपको एग्ज़ाम देना होगा और आपको Pilot banne ke liye ट्रेनिंग पूरी करनी होगी। तो ये दूसरी स्टेप है Pilot banne ke liye। तो एस पी एल सर्टिफिकेट के बाद आपको पी पी एल का सर्टिफिकेट चाहिए हो, होगा, ये थोड़ा मुश्किल होता है। तो आइए चौथे नंबर पर बात कर लेते हैं कि अब कमर्शियल Pilot लाइसेंस के लिए आप अप्लाई करें। जैसे ही आपको एस पी एल सर्टिफिकेट मिल जाता है तो आप, आप सीधा कमर्शियल Pilot के लिए अप्लाई कर सकते हैं। जैसे ही आप एस पी एल और पी पी एल की ट्रेनिंग पूरी करते हैं, इसके बाद आप सीधे डायरेक्ट एक कमर्शियल Pilot banne ke liye अप्लाई कर सकते हैं, जिसे हम शॉर्ट में सी पी एल भी कहते हैं। इसमें भी आपको एग्ज़ाम देना होगा, कुछ टेस्ट देने होंगे, जैसे कि आप एग्ज़ाम को भी क्लियर करना होगा। इसके बाद आप एक कमर्शियल Pilot बन सकते हैं। तो कमर्शियल Pilot banne ke liye कितना खर्चा आएगा आपका, मैं आपको बता देना चाहता हूँ। इसमें खर्चा आपको कम से कम तीन से चार लाख आपको खर्चा मुझे लगता है आपको पड़ जाएगा। तो ये आपके पास अगर बैंक बैलेंस अच्छा है, आप अच्छे खाना अच्छे घर से हैं तो आप यह Pilot banne ke liye ही अप्लाई कर सकते हैं। तो आइए बात कर लेते हैं कि Pilot banne के बाद आपको कितनी पेमेंट मिलने वाली है। तो दोस्तों, यदि आप Pilot बन जाते हैं तो आपको पता है कि Pilot ट्रेन को चलाता है, तो इसके लिए आपको कम से कम एक से दो लाख मंथली पेमेंट आपको शुरू में ही दी जाने लगती है। इसके बाद आपकी एक्सपीरियंस जितना ज़्यादा होगा आपकी पेमेंट बढ़ती रहेगी। तो दोस्तों, ये थी जानकारी कि Pilot kaise bane, क्या-क्या इसके लिए योग्यता होनी चाहिए, इसके लाइसेंस को कैसे अप्लाई करें। I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। Thank you for watching this video guys. जय हिंद।